It's not a festival, हमारे लिए इमोशन है, पर उस छठ के इमोशन की जो आत्मा है वो गीत है और उन गीतों की जो आत्मा है वो sharda sinha जी है। तो आ, मैं हर दिन हर एक सेकंड ईश्वर से यही कामना कर रही हूँ कि वो जल्दी ठीक हो जाएं। छठी मैया बरत तोहार पहिले पहिले हम कैनी, छठी मैया बरत तोहार।
छठ पूजा का माहौल है और छठ पूजा की जब हम बात करते हैं तो sharda sinha जी के गाने के बिना जो है छठ पूरी तरह पूरा नहीं हो सकता। इन दिनों उनकी तबीयत काफ़ी ख़राब है, क्या कहेंगे?
जी आ, पता नहीं यार इसको कैसे मैं शब्दों में वर्णन करूं। जैसा मैंने पहले भी कहा कि मैं इन लोगों को सुन के ही बड़ी हुई हूँ और sharda sinha जी आ, मेरी बहुत बड़ी इंस्पायरेशन रही हैं। आज मुझे लगता है कि अगर मैं फोक म्यूज़िक में कुछ करने की कोशिश कर रही हूँ तो उनका बहुत बड़ा इसमें आ, आ, उनके संगीत का प्रभाव बहुत बड़ा रहा है, क्योंकि हम सब का बचपन और हम सब अभी भी उनके छठ के बिना लगता है छठ ही अधूरा है। छठ हमारा आस्था का पर्व है और इट्स नॉट अ फेस्टिवल, हमारे लिए इमोशन है, पर उस छठ के इमोशन की जो आत्मा है वो गीत है और उन गीतों की जो आत्मा है वो sharda sinha जी है। तो आ, मैं हर दिन हर एक सेकंड ईश्वर से यही कामना कर रही हूँ कि वो जल्दी ठीक हो जाएं और आ, उनसे कभी मिलने का सौभाग्य प्राप्त नहीं हो पाया, पर अब जैसी भगवान की इच्छा, बट सच में मैं कल भी हमारा कार्यक्रम था और मैंने उन्हीं के गाने से शुरुआत की थी, तो वो मैं दो लाइन जो है इस bihar tak के मन से गाना चाहूँगी।
बिल्कुल होता
पहिले पहिले हम कैनी छठी मैया बरत तोहार, छठी मैया बरत तोहार, पहिले पहिले हम कैनी छठी मैया बरत तोहार, छठी मैया बरत तोहार, करी हा क्षमा छठी मैया, भूल चूक गलती हमार, भूल चूक गलती हमार, सबके बलकवा के हाँ छठी मैया ममता दुलार, छठी मैया ममता दुलार।
प्रिया जी, जब आप आ, कोई दूसरा गाना गाती हैं, आपके गाने तो कोई भी अश्लील होते नहीं, आप अलग अलग लैंग्वेज में गाना गाती हैं, लेकिन जब आप छठ के गाना गाती हैं तो छठ के गानों में और दूसरे गानों में कितना अंतर होता है, गाने में इमोशन कितना अलग होता है?
जैसा कि हमने कहा और हम सब जानते हैं कि छठ जो है सिर्फ एक पर्व नहीं है हमारे लिए, हमारे दिल में, हमारे आत्मा में बसता है। तो सही बात है, दूसरे गाने गानों में जैसे एक सिचुएशन होता है कि आपको रोमांटिक है तो रोमांस फील करना है, या दुख है तो दुख अंदर में फील करना है कि आपके साथ वो घटना घटित हुई है, या मोटिवेशनल है तो खुद की जर्नी को याद करना। बट छठ में हमारा मेमोरीज बसी हैं बचपन से, वो घाट, वो तैयारी, नहाए खाए, सुबह से जो घर में जो है एक हड़कंप, स्पेशली हम बच्चे लोग थे तो पूरे घर सर पे जो है घर को सर पे उठाए रहते थे कि छठ ये करना है, सामान लाना है, नहाए खाए है, खरना है। और लिटरली मैं जो हूँ सुबह से कुछ भी नहीं खाती थी क्योंकि मुझे सब जगह जाके खीर खाना होता था खरना का। तो ये चीज़ हम बहुत मिस करते हैं क्योंकि मुंबई में उस तरीके से नहीं हो पाता है और अब बिहार जो है सिर्फ काम के ही माध्यम से आना होता है। और वो ठेकुआ का इंतज़ार पूरे साल में, ऐसा नहीं है कि ऐसे ठेकुआ नहीं बनता है, पर छठ का जो प्रसाद का जो ठेकुआ उसकी बात ही कुछ और होती है।
छठ का
और एक और बात कि आ, आ, आप मतलब हम सब ये जानते हैं कि जब हम घाट पे जाते हैं तो अपने से ज़्यादा जो दूसरे का ठेकुआ मांग के जो हम लोग खाते हैं उसमें एक अलग मज़ा आता है।
हाँ।
तो ये सारी छोटी छोटी चीज़ें हैं जो बहुत ज़्यादा हमारे अंदर इन्वॉल्व है। तो मैं जब भी छठ की बात आती है तो बहुत इमोशनल हो जाती हूँ। कल भी जब हमारा कार्यक्रम था तो गाते गाते मेरी आंखें भर गई थी, क्योंकि छठ जो है हमारे आत्मा, हमारे खून, हमारे दिमाग हर जगह बसता है। और चाहे हम यहाँ से चले जाएं, जैसे कहते हैं ना कि you can take a Bihari out of from Bihar but you can never take a Bihari out Bihar out of Bihari. तो हम बाहर चले जाएं पर वो हमारे अंदर जो हमारा संस्कार है, हमारा जो बिहार है, वो कहीं नहीं जाएगा।
चूंकि छठ का माहौल है तो हम चाहेंगे कि एक गाना आप और छठ का गुनगुनाएं, क्योंकि आपकी आवाज़ काफ़ी अच्छी है और छठ के गाना अगर लाइव सुनने को मौका मिले।
बिल्कुल। सुनी है छठी मैया करी कर जोरिया हमरो रे दुअरिया हो। सुनी है छठी मैया करी कर जोरिया हमरो रे दुअरिया, हम हूँ करब उपवास।
कि अब की छठी मैया कोसी हम हूँ भरब, जोड़े नारियल जोड़े कल सधारब, अब की छठी मैया कोसी हम हूँ भरब, जोड़े नरियल जोड़े कलश धरब, निर्धन पुकारे देवी सुनिले अरजिया हमरो रे दुअरिया, हमहूँ करब उपवास। उगु हे सूरज देवा भेले भिनु सरवा, आरग के रे बिरवा पूजन के रे बिरवा हो।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका इतना खूबसूरत गाना सुनाने के लिए और साथ ही साथ बिहार तक को इतना समय देने के लिए।
बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को और मैं सारे बिहार तक के दर्शकों को, क्योंकि आज से नहाई खा की शुरुआत हो गई है, तो आप सभी को हमारे आस्था का पर्व छठ की बहुत सारी शुभकामनाएं। इसी तरीके से अपना प्यार दुलार बनाए रखिए और हमारे बिहार तक को तो आप प्यार देते ही हैं, बिहार की बेटी को भी दे दीजिए, तो जल्दी मिलेंगे।
बिल्कुल, बिहार की बेटी priya mallick को बिल्कुल प्यार मिलना चाहिए क्योंकि ये बहुत बेहतरीन गाना गाती हैं और ये आपने देखा है बिहार तक के कैमरे पे, और उसके अलावा इनके जो गाने आए हैं वो भी आपने सुना है। फिलहाल के लिए धन्यवाद। अनिकेत कुमार, बिहार तक, पटना।